हेलो दोस्तों, Bloody Sunday यूट्यूब Channel पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है जय और आज मैं आपको डराने के लिए भूतों की कुछ सच्ची और बेहद Darawani kahaniyan लेकर आया हूँ, जिन्हें सुनने के बाद आपको यकीनन बहुत मजा आएगा। तो कहानियों को पूरा एंड तक सुनिएगा। मेरा नाम अनिल पटेल है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात करीब चार साल पहले की है। वो गर्मियों के दिन थे। उन दिनों मुझे सड़क के किनारों को साफ करने का काम मिला था, मगर मुझे सफाई का काम रात में ही करना पड़ता था, क्योंकि दिन भर मैं अपने ही कामों में फंसा रहता था। तो ऐसे ही एक रात मैं सड़क के किनारे सफाई कर रहा था। उस वक्त रात के करीब ग्यारह बज रहे थे। रास्ते पर इक्का दुक्का गाड़ियां चल रही थी, मगर कुछ ही समय में रास्ता बिल्कुल सुनसान हो गया और मैंने भी कुछ देर आराम करने का फैसला किया और सड़क के किनारे बोरी बिछाकर बैठ गया। फिर मैंने जेब से एक बीड़ी निकाली और बीड़ी जलाकर पीने लगा। बीड़ी के कस भरते हुए मैं इधर उधर नजरें दौड़ा ही रहा था कि तभी मैंने देखा कि एक आदमी लंगड़ाते हुए मेरी तरफ आ रहा था। देखने में वो आदमी बहुत ही पुराने समय का लग रहा था, क्योंकि उसने जो कपड़े पहन रखे थे वो बहुत ही पुराने जमाने के थे। जैसे जैसे वो आदमी मेरे करीब आ रहा था, एक अजीब सा डर मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रहा था। दिल कह रहा था भाग जा यहां से, पर मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। फिर जैसे ही वो आदमी मेरे सामने आया, तभी वहां का वातावरण पूरी तरह से बदल गया। अचानक ही मुझे गर्मियों के समय में कड़ाके की ठंड महसूस होने लगी। मुझे बहुत हैरानी हुई। उस आदमी ने अपना चेहरा नीचे की तरफ झुका रखा था। किसी तरह हिम्मत करके मैंने उससे पूछा कि हाँ भाई, कोई काम है क्या? मेरी इस बात पर वो आदमी मेरे और करीब आ गया और बोला कि अकेले अकेले ही बीड़ी पी रहा है, मुझे बीड़ी चाहिए। उसकी बात पर मैंने कहा कि तो लो भाई, तुम भी बीड़ी पी लो। इतना कहकर मैंने जेब से बीड़ी का बंडल निकाला और एक बीड़ी उस आदमी को देने लगा। मगर वो आदमी गुस्से से बोला कि पागल हो गया है, मुझे बीड़ी का पूरा बंडल चाहिए। इतना सुनना था कि मुझे भी गुस्सा आ गया और मैंने उस आदमी से कहा कि पागल तो तू हो गया है, मैंने भंडारा खोल रखा है क्या जो तुझे बीड़ी का पूरा बंडल तोहफे में दे दूं?
मेरी ये बात सुनते ही वो आदमी गुस्से से झल्ला गया और बोला कि अब मुझे तोहफे में बीड़ी का बंडल नहीं, तेरी मौत चाहिए। इतना कहते के साथ ही उस आदमी ने अपना भयानक चेहरा ऊपर उठाया तो उसकी लाल सुरख आंखों को देखकर मेरा रोंगटा खड़ा हो गया और मैं सकबकाकर पीछे की तरफ गिर पड़ा। ठीक तभी वो सड़ा गला आदमी मेरे ऊपर चढ़कर बैठ गया और उसने मेरी गर्दन दबोच ली और खौफनाक तरीके से अट्टहास करने लगा। उसके भयानक रूप को देखकर इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता था कि वो कितना खतरनाक प्रेत था। डर के मारे मेरा पूरा चेहरा पीला पड़ गया था। जान बचाने के लिए मैं उस प्रेत के सामने रोने गिड़गिड़ाने लगा और मैंने उससे कहा कि तुम्हें बीड़ी का बंडल चाहिए, मुझसे ले लो, पर मुझे जाने दो। मेरी ये बात सुनकर वो प्रेत और भी ज्यादा आक्रामक हो गया और मुझे घसीटते हुए कहीं ले जाने लगा, मगर मैं भी छटपटाने लगा और किसी तरह उस प्रेत की पकड़ से बाहर निकला और रास्ते पर भागने लगा। भागते हुए वो प्रेत भी मेरे पीछे भागते हुए आ रहा था। मैं बहुत डर गया और पूरी जान लगाकर भागने लगा। भागते भागते मेरे पैर भी जवाब देने लगे थे, लेकिन मैं तब तक भागता ही रहा जब तक कि मैं वहां से इंसानी बस्ती के बीच नहीं आ गया। और फिर जब मैंने पीछे पलटकर देखा तो वो प्रेत गुस्से से बोला कि आज तो तू बच गया, लेकिन अगली बार तू मेरी चपेट से बच नहीं पाएगा। और इतना कहते के साथ ही वो प्रेत हवा में धुआं बनकर गायब हो गया। ये देखकर मेरी जान में जान वापस आई और फिर मैं तुरंत वहां से घर आ गया। इस घटना के बाद मैंने रात में सुनसान सड़कों पर काम न करने की कसम खा ली। वैसे तो इस वाक्य को बीते चार साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी इस घटना को याद करके मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम रंजीत सिंह है। मैं जो बात आपको बता रहा हूँ ये आज से कुछ साल पहले का वाक्य है, जो कि मेरे और मेरे कुछ दोस्तों के साथ घटा था। दरअसल मैं अपने दोस्तों के साथ देर रात घूमने निकला था। हम सब बाइक से थे। पहले हम लोग एक होटल में गए और फिर वहाँ से निकलने में रात के करीब ग्यारह बज गए थे। लिहाजा एक दुकान पर हम सबने पान लगवा लिए और पान खाकर हम लोग वापस लौटने लगे। लौटते हुए बीच रास्ते में हमने सड़क के किनारे एक कब्रिस्तान देखा तो मेरे कुछ दोस्तों ने कब्रिस्तान में घूमने के लिए कहा, मगर मैंने कहा कि नहीं, हम सब ने ड्रिंक कर रखी है, ऊपर से रात भी काफ़ी हो चुकी है, ऐसे में हमारा जाना सही नहीं है।
लेकिन मेरे कमीने दोस्तों ने मेरी एक नहीं सुनी, बल्कि वो सब मुझे फट्टू कहकर बुलाने लगे। अब खुद को डरपोक साबित होने से बचाने के लिए मुझे भी उनके साथ जाना पड़ा और हम सब दोस्त करीब बारह बजे के आसपास कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुए। और अभी हम कब्रिस्तान के थोड़ा अंदर गए ही थे कि तभी मेरे एक दोस्त के पैर में बड़ा सा कांच का टुकड़ा घुस गया। वो इतनी तेजी से चीखा कि मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। मेरा दोस्त दर्द से कराहते हुए जमीन पर बैठ गया। हमने उसका पैर देखा तो वाकई उसे गहरी चोट आई थी। वो कांच का टुकड़ा उसका तलवा फाड़कर बाहर निकल आया था। हमने जैसे तैसे उसके पैर से वो कांच का टुकड़ा बाहर निकाला और हमारे लौटने तक उसे वहीं बैठे रहने के लिए कहा। फिर उसे वहीं छोड़कर हम लोग कब्रिस्तान के और अंदर जाने लगे, जहां हमें चारों तरफ बस कब्रें ही कब्रें दिखाई पड़ रही थी। हम सारे दोस्त एक साथ उन्हीं कब्रों के ऊपर बैठ गए और हमने सेल्फी लेने का फैसला किया। लिहाजा हम सब ने अपने अपने मोबाइल का कैमरा चालू किया, मगर इससे पहले कि हम सेल्फी क्लिक करते हमारे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि कैमरे में हम सबने अपने पीछे एक बहुत ही भयानक मुर्दा देखा जो कि पूरी तरह से सड़ चुका था। डर के मारे हम सब चीखते चिल्लाते हुए वहां से भागने लगे। भागते भागते जब हम कब्रिस्तान से बाहर जाने वाले दरवाजे की तरफ पहुंचे तो वहां का नज़ारा देखकर हमारे पसीने छूट गए और हम सब जोरों से चीखने लगे, क्योंकि हमारा वो दोस्त जिसके पैर में कांच का टुकड़ा घुस गया था, उसकी अधखाई लाश जमीन पर पड़ी हुई थी और जमीन पर चारों तरफ बस खून ही खून दिखाई पड़ रहा था और उसकी लाश के ठीक बराबर में ही वही खौफनाक मुर्दा बैठा हुआ था जो कि उसके मांस को फाड़ फाड़ कर निगल रहा था। हमें देखते ही उस मुर्दे के चेहरे पर एक शैतानी हंसी छा गई और तभी वो मुर्दा एकाएक हवा में ओझल हो गया। इतना भयानक मंजर देखकर हम सबकी जान मानो हलक से बाहर आने को बेताब थी। उस मुर्दे के गायब होते के साथ ही हम जितनी तेज भाग सकते थे वहां से भाग निकले और फिर घर पहुंचकर ही हमने राहत की सांस ली। दोस्तों, इस घटना में हमारी जान तो बच गई, पर हम अपने दोस्त को बचा नहीं पाए। लोगों के बीच आज भी हमारा वो दोस्त लापता है, मगर उसके साथ क्या हुआ ये बस हम जानते हैं। इस घटना के बाद फिर कभी हम उस कब्रिस्तान में नहीं गए। बाद में हमें लोगों से पता चला कि रात के वक्त उस कब्रिस्तान में आदमखोर मुर्दों का आतंक रहता है।
लोगों ने बताया कि आप सब किस्मत वाले हो जो कि जिंदा बच गए, वरना वो मुर्दा तुम लोगों को भी भयानक मौत दे देता। दोस्तों, उस कब्रिस्तान के बारे में सोचकर और अपने दोस्त की भयानक मौत के बारे में सोचकर हम सब आज भी सकते में आ जाते हैं। खैर, मेरे और मेरे दोस्तों के साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम अतुल खेलकर है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात महज एक साल पहले की है। मैं नहीं जानता कि आप सब मेरी इन बातों पर यकीन करेंगे या नहीं, लेकिन मैंने जैसा अनुभव किया बस वही बता रहा हूं। दरअसल एक साल पहले मैं रात करीब ग्यारह बजे अपने घर जा रहा था। मेरे पास बाइक और साइकिल कुछ भी नहीं है। देखा जाए तो बेहद गरीब घराने का हूं। उस दिन कुछ जरूरी कामों में देरी की वजह से मुझे घर लौटने में देर रात हो गई थी। लौटते हुए तेज कदमों के साथ मैं घर की तरफ बढ़ रहा था। तभी मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझे पीछे से आवाज दी हो। मैंने पीछे पलटकर देखा तो कोई दिखाई नहीं दिया। मैं वापस आगे की तरफ चलने लगा। तभी पीछे से मुझे किसी ने जोर से धक्का दिया और मैं मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ा। और फिर तुरंत मैंने पीछे की तरफ देखा तो मैं हैरान रह गया, क्योंकि इस बार भी मेरे पीछे कोई भी मौजूद नहीं था। ठीक तभी कड़ाके की ठंड महसूस होने लगी और किसी औरत के एक साथ रोने और हंसने जैसी आवाजें आने लगी। मैं बहुत डर गया और मुझे समझते देर नहीं लगी कि मैं किसी आत्मा की चपेट में हूं और मेरी जान को खतरा है। लिहाजा मैं जान हथेली पर लेकर भागने लगा। भागते हुए मैं अपने पीछे किसी के भारी कदमों की आहट को साफ सुन पा रहा था। डर के मारे मेरा पूरा शरीर पसीने से तार तार हो गया था, मगर मैं तब तक भागता ही रहा जब तक कि मैं अपने घर नहीं पहुंच गया। जब मैं घर पहुंचा तो मुझे इस तरह डरा सहमा और हाँफते हुए देखकर सभी लोग परेशान हो गए। फिर घर वालों के पूछने पर मैंने उन्हें सारी आप बीती बताई तो मेरी बातें सुनकर वो लोग भी सकते में आ गए। फिर माँ ने मेरे ऊपर गंगा जल डाला और मेरे सर से सात बार लाल मिर्च उतारी, मगर उस रात मुझे नींद नहीं आई। सुबह तक मुझे बुखार भी हो गया।
लेकिन फिर धीरे धीरे मैं इस सदमे से बाहर आ गया। लेकिन उस रात मेरे साथ जो हुआ वो क्या था मैं आज तक समझ नहीं पाया। इसीलिए अपने साथ हुई ये घटना आप लोगों तक शेयर कर रहा हूँ। इस पर यकीन करना या ना करना आपके ऊपर है। बाकी मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम गोपाल कुमार सिंह है। ये घटना मेरे साथ करीब चार साल पहले घटी थी। पेशे से मैं ऑटो ड्राइवर हूँ और जब मेरे साथ ये घटना घटी थी उस रात मैं ऑटो चलाते हुए सवारियों को उनके घर छोड़ रहा था। देर रात एक सवारी को मैं उसके घर छोड़कर वापस लौट रहा था। लौटते हुए वो रास्ता पूरा खाली था। ऊपर से वो सर्दियों का समय था, जिस वजह से रास्ते पर घना कोहरा छाया हुआ था। कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, इसीलिए मैं ऑटो को काफ़ी धीरे चला रहा था। ठंड से मेरे हाथ पांव कांप रहे थे, लेकिन पेट के लिए काम तो करना ही था, इसीलिए मैं वापस स्टेशन की तरफ जा रहा था, जहां से मुझे कोई सवारी मिलती। लेकिन अभी मैं कुछ दूर आगे निकला ही था कि तभी उस सुनसान वीरान रास्ते पर मुझे एक औरत दिखाई दी, जिसने सफ़ेद साड़ी पहन रखी थी और उस औरत के बाल बिखरे हुए थे। मैं उस औरत के थोड़ा और करीब पहुंचा तो मैंने देखा कि उस औरत के हाथ में एक छोटा सा बच्चा था, जिसे वो औरत अपना दूध पिला रही थी। अजीब बात यह थी कि उस औरत ने अपने स्तनों को ढका नहीं था। खैर, मैंने उस पर से अपनी नजरें हटाई और वहां से आगे की तरफ बढ़ने लगा। लेकिन तभी उस औरत ने मुझे रुकने का इशारा किया और मेरी ऑटो के सामने आ गई। लिहाजन मैंने ऑटो रोका और मेरे ऑटो रोकते ही वो औरत मेरी ऑटो पर आकर बैठ गई। उसके बैठते ही मैंने उससे कहा कि कहाँ जाना है मैडम? तो उस औरत ने जवाब में बस स्टेशन कहा। मैंने भी फिर कोई सवाल नहीं किया, क्योंकि वैसे भी मैं स्टेशन की तरफ ही जा रहा था। फिर कुछ दूर चलने के बाद अचानक पीछे मेरी ऑटो पर बैठी वो औरत चीखने चिल्लाने लगी। हैरानी की बात तो ये थी कि एक पल को वो औरत चीखती तो अगले ही पल जोर जोर से हंसने और गाने लगती। मैं बहुत डर गया। मैंने डरते हुए तिरछी नज़र से पीछे की तरफ देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। दरअसल अब मेरे पीछे बैठी उस औरत का चेहरा बड़ा ही भयानक रूप ले चुका था।
और जिस बच्चे को वो अपना दूध पिला रही थी वो कोई साधारण बच्चा नहीं बल्कि पिशाच का खौफनाक बच्चा था और उस पिशाचिनी के स्तनों से दूध की बजाय खून निकल रहा था। वो भयानक मंजर देखकर मेरी तो जान हलक में अटक चुकी थी। मैं बहुत डरा हुआ था और मैं चलती ऑटो से बाहर कूद गया। बाहर रास्ते पर पड़े पत्थरों से मेरा पूरा शरीर लहूलुहान हो गया। कराहते हुए मैं किसी तरह उठा और वहां से भागा। भागते हुए मैं अभी कुछ कदम आगे बढ़ा ही था कि तभी वही भयानक पिशाचिनी अपनी पिशाच औलाद के साथ मेरे सामने प्रकट हो गई, जिसे मेरे सामने देख मेरे पसीने छूटने लगे। वो पिशाचिनी बड़ी ही भयानक तरीके से गुर्रा रही थी। उसकी भयानक गुर्राहट चारों तरफ गूंजने लगी। मैं वापस पीछे की तरफ भागने को हुआ ही था कि तभी उस पिशाचिनी ने मेरी गर्दन पकड़ ली और मुझे उठाकर जमीन पर पटक दिया। मैं दर्द से कराह उठा। तभी वो पिशाचिनी का बच्चा मेरी छाती पर चढ़ गया और उसने अपने नुकीले दांत मेरी छाती पर घुसा दिए और वो मेरा खून पीने लगा। तो वहीं वो पिशाचिनी मुझे घसीटते हुए अपने साथ जंगल की तरफ ले जाने लगी। अब तो मुझे मेरी मौत मेरे ठीक सामने दिखाई देने लगी। मैं जोर जोर से चीखने चिल्लाने लगा और रोने गिड़गिड़ाने लगा, मगर वहां मेरी चीखें सुनने वाला कोई भी नहीं था। वो पिशाचिनी मुझे घसीटते हुए कटीली झाड़ियों के बीच ले गई, जहां उसने मेरे साथ संभोग किया और फिर उसने मेरी गर्दन मरोड़ दी। इसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ याद नहीं। जब मुझे होश आया तो मैं वहीं कटीली झाड़ियों के बीच नग्न अवस्था में बेसुध पड़ा हुआ था और मेरा पूरा शरीर खून से लथपथ था। अब तक सुबह के पांच बज चुके थे। मेरा शरीर इतना कमजोर हो चुका था कि मैं आपको अपनी दुर्दशा शब्दों में बयां नहीं कर सकता। किसी तरह मैंने अपने दोस्तों को फ़ोन करके वहां बुलाया, जिसके बाद मेरे दोस्त मुझे वहां से लेकर हॉस्पिटल पहुंचे, जहां इलाज के दौरान डॉक्टर्स ने बताया कि आपके प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन फैल चुका है। अगर इसका ऑपरेशन नहीं किया गया तो इन्फेक्शन फैलने से आपकी मौत हो जाएगी। फिर मरता क्या ना करता, मैं ऑपरेशन के लिए तैयार हो गया और फिर लंबे इलाज के बाद मेरी हालत दुरुस्त हुई और मुझे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया। हॉस्पिटल से बाहर आकर मैंने अपने दोस्तों को वक्त रहते मुझे हॉस्पिटल पर एडमिट करने के लिए धन्यवाद कहा, जिस पर उन लोगों ने पूछा कि लेकिन तेरी ऐसी हालत हुई कैसे, जिस पर मैंने उन्हें सारी आप बीती बताई, जिसे सुनकर मेरे दोस्तों का भी दिल खौफ से दहल गया।
दोस्तों, उस रात मेरे साथ घटी इस घटना के बाद फिर कभी मेरा सामना उस पिशाचिनी से तो नहीं हुआ, लेकिन आज भी जब मुझे यह घटना याद आती है तो मेरा दिल खौफ से दहल जाता है और मेरी जान हलक में अटक जाती है। मेरे साथ घटी यह घटना बिल्कुल सच्ची है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानियाँ। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानियाँ ज़रूर पसंद आई होंगी। ऐसी ही सच्ची और बड़ी ही भयानक कहानियाँ सुनने के लिए Bloody Sunday इस यूट्यूब Channel को अभी Subscribe कर लीजिए और पास में दिए बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे कुछ और सच्ची और बहुत ही खौफनाक कहानियों के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।